परिदाबाद में केंद्री राज्य मंत्री क्रिश्पाल गूजर निकिता की घर पहुंचे और परिजनों को सांत्वन अदी क्रिश्पाल गूजर ने परिवार को आज स्वाशन दिया प्राज्यों को कड़ी सिकड़ी सजा दिलाई जाई परिदाबाद में निकिता हत्यकान की जाँच करने के लिए SIT की टीम निकिता के घर पहुंची परिवार से पूचताच की SIT टीम ने परिशनों को जाँच का भी वरुसा दिलवाया चात्रा हत्या मामले को लेकर पहलवान बजरंग बुटिया ने ट्वीट कर साधा निशाना और सुरक्षा वैवस्था पर उठाई सवाल लिखा कि अपरादी किसी भी धन का हो अपरादी होता है वविता फोगाट ने ट्वीट कर कॉंग्रेस को निशाने पर लिया ट्वीट कर लिखा कि हत्यारे सी कॉंग्रेस का सीधा कनेक्शन है इसलिए राहूल और प्यांका गांधी कुछ नहीं बोलेंगे बोतों का सवाल है रादोर में बलबगर्ड छात्रा हत्या मामले में गुसाई बजरंग दल के साधस्यों ने बलबगर्ड निकिता हत्याकान में दोनों आरोपी तौसिफ और रेहान के दो दो दिन की पुलिस ने मान पर भीज़ा गया फरिदाबाद में निकिता हत्याकान का सीयम मनुहर लाल ने लिया संग्यान उन्होंने कहा कि अपराधियों को पकट लिया गया है और कारवाई की जा रहे है हर्याना के कानूनों से अब पंजाब का नाम हटने वाला है और इसके लिए एक अधिनियम लाया ग्या है एक अधिनियम को 163 कानूनों से पंजाब का नाम हटाया जाएगा बिहार चुनाव के पहले चरंड की 71 विधानसवा सीटों पर गोटिंग चुरू हुई है कोरोना संकट के बिच बिच बिहार में वो रहे चुनाव में मद्दाताओं को अधिक से अधिक गूत्थों तक ले जाना और गोटिंग पतिशत बढ़ाने का चैलिंग है उचाना में मिलावटी दूद से पनीर मावा खोगा आधी धडल्ले से बनाए जा रहे हैं और बेचे भी जा रहे हैं प्रसाशन और अस्वास से विभाग मिलावट खोडों को रोकने में नाकाम सावित हो रहे है रतिया में मिठाई विक्रेताओं की फूट सेफटी अधिकारियों ने बैठक लिए और बैठक के दोरान फूट सेफटी अधिकारियों ने स्तक्त नर्देश दिये और हर मिठाई विक्रेता को मिठाई काउंटर पर मिठाई के बनने की तारीक और एक्सपाई डेट लिखने के लिए कहा है बवानी खेडा में मांगे पूरी नहीं होने पर नगरपालिका सफाई करमचारियों में रोच देखने को मिला नगरपाली का कारेले के सामने दो दिवसे बूखर्टाल पर बैठे करमसारियों ने प्रसाशन को चेताब नी दी और मागे पूरी करने के लिए का सिर्शा में खेल स्टेडियम धूल फाक रहे हैं तो वहीं आपको बताएं कि देखरेक ना होने के वज़़ा से भवन खसता हाल हो रहे हैं संसादों के अभाव में प्रशिक्शन लेने आने वाले युवा भी खेल परिश्रों में आने वाले आने से कत्राने लगे हैं पंचकुला में सतर से जाधा गायों की मौत का मामला सामने आया माता मंसा देवी गोधाम में गायों की मौत होई है जबकि 100 से जाधा गायों की अबी भी विगवी हूई है यमना नगर से जेजेपी नेता के बेटे पर सत्ता का खुमारी का नशार सामने दिखा है जेजेपी के जिलाध ध्यक्ष आरजुन सिंग के बेटे भूपेंगु सिंग का बुडिया थाने में सेचो पर तिस्टल तान दी सोनिपत में मुर्थल के मशूर धावे पर वेट्रो की दवंगई का वीडियो सामनी आया सुदेव धावे पर खाने खाने आये दो युवकों को वेट्रो ने बुरी तरह पिता करनाल में पुलिस को कामियाबी मिली है 18-19 लाख रुपे की कीमत वाले 45,800 नशीली गोली और सहित दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है पकड़े गए आरोपियों को पुलिस नी कोट में पेश कर दो दिनों की रिमान पर भी लिया गुरुग्राम में सुहुना रोड पर गाड़ी में आग लग गई गाड़ी में बैठे वैक्ति के जुलकरी मौत हो गई बताया जा रहा है कि मौके पर पहुंची पुलिस ने जाक सुरू कर दी यमना नगर के नहरू पार्क में सावचुनिक समाहरो किया गया जिसमें शहीद सभी साथो पुलिस करमचारियों के परिज्मों को आमंत्र भी किया गया जब कश्मीर में सीना ने आतंक्यों के सपाइया किया बड़घाम एंकाॉंटर में सीना के जवानों ने दो आतंक्यों को धेर कर दिया बाकी आतंक्यों के तिलाश जारी है पलवल में आट साल के उमर में ही शाक्र आधित्ययागरवाल ने अपना YouTube चैनल टेकी आदी कोडिंग फॉर किड्स हिंदी में चला रहा है जिसमें वो बच्चों को कम्प्यूटर कोडिंग करना मुख में सिखाता है पुरी दुनिया में कोरोना के आकड़े हुए 4 करोड 42 लाग के पार अब तक 11,777 मरीजों ने गवाई है जो आनको पुरी दुनिया में अब एक करोड के पार एक्चिव केस उक्सन देश में 24 गंटे में 42,784 नई केस आय सामने 510 मरीजों ने गवाई जो आनकोल मरीजों का आकड़ा 89 लाग के पार और अभी भी 6 लाग से जादा केस एक्चिव हर्याणा में करोड़ा मरीजों का आकड़ा 1,60,000 के पार पहुंच गया तो महीं पिस्ट्र 24 गंटे में मिले हैं 1248 नई केस 13 की मौत हो चुकी है एक्टिव केस की संक्या 10,452 से जादा गुरुग्राम में करोड़ा संक्रमण के 346 नई केस आए सामने जबके 244 मरीज ठीक हो चुके हैं जुले में अब 2988 केस एक्टिव पाए गए हैं 28,321 करोड़ा के कुल केस पाए जाए जाए गए